अभी मेरे वीडियो के ऊपर एक कमेंट था और बोलते हैं कि सर आप देशी घी खाने के लिए बोलते हो और काफ़ी डॉक्टर ऐसे हैं जो घी खाने का मना करते हैं क्योंकि हार्ट पेशेंट है हम। तो भाई मैं बिल्कुल आपको बोलता हूं कि देशी घी खाने से बैड फैट तो नहीं बढ़ता है, लेकिन जिन लोगों को ऑलरेडी बैड फैट बढ़ चुका है और उनकी आर्टरीज ब्लॉक हो चुकी हैं और वो हार्ट पेशेंट हैं, तो अब डॉक्टर तो उनकी चिकनाई बंद करेगा ना, क्योंकि डॉक्टर को ज़्यादा पता होता है कि इसकी आर्टरी जो है, हार्ट की जो नसें हैं वो कितने परसेंट ब्लॉकेज है। अगर उनके अंदर बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज है तो फिर वो जितनी भी फैट वाली चीज़ें हैं वो सारी बंद कर देते हैं, अमूमन ऐसा ही होता है। लेकिन जो स्वस्थ व्यक्ति हैं, स्वस्थ व्यक्ति अगर रिफाइंड की चीज़ें छोड़ के ना, तला बूंदा छोड़ के और देशी शुद्ध घी खाते हैं, लिमिट में एक या दो चम्मच डेली फैट रखते हैं अपने खाने के अंदर, डाइट के अंदर, तो वो उनको नुकसान नहीं देता, उनके लिए फायदेमंद होता है। अब बात करते हैं शुगर की, Diabetes की। अब Diabetes में भी दोस्तों दो चीज़ें हैं। काफ़ी लोग गोलियां खा रहे हैं, Allopath की गोलियां खा रहे हैं। Allopath ठीक है, इमरजेंसी के लिए अच्छी बात है, क्योंकि अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो गई, तत्काल आपको ज़रूरत पड़ गई किसी मेडिसिन की और तुरंत आपको ठीक होना है, तो Allopath का ही सहारा लोगे, ये तो सच्चाई है। मान लो किसी को हार्ट अटैक आ रहा है, अब वो हार्ट अटैक उसको आ रहा है इस समय, तो उस टाइम तो Ayurveda काम नहीं करेगा ना, क्योंकि उस टाइम तो उसको फर्स्ट एड देना है, आईसीयू में एडमिट करवाना है, जो भी इंजेक्शन्स वगैरह देने हैं, एट्रोपिन वगैरह जो देना है वो देना पड़ेगी, क्योंकि उसको फर्स्ट एड बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब वो ठीक हो जाता है, उस अटैक से बाहर निकल जाता है, नॉर्मल हो जाता है, उसके बाद रूटीन लाइफ जब वो जीता है तो फिर उसमें Ayurveda को ऐड कर सकता है। आज हम बात करेंगे Ayurveda की, Allopath की। Allopath के अंदर आप आपने भी सुना होगा पैरासीटामोल वगैरह, ये सब साल्ट होते हैं। साल्ट कहाँ से आते हैं? ये भी तो पेड़ों से ही बनते हैं ना। Allopath डेढ़ सौ या दो सौ साल पहले आया, Ayurveda तो भाई युगों युगों से चला आ रहा है, जब से इंसान का अस्तित्व है तब से Ayurveda है, हमारे रामायण महाभारत से Ayurveda है, उसी Ayurveda से Allopath निकला है। आज बात करते हैं कि साहब Allopath की चीज़ें लो, Allopath की दवाइयाँ लो, Ayurveda की मत लो। Allopath जो है ना दोस्तों, ये जो अंग्रेजी दवाई, ये जो मार्केट, ये जो साम्राज्य है, ये आपके समझ में नहीं आता। इतना बड़ा मकड़ जाल फैला हुआ है, इसमें हर व्यक्ति इन्वॉल्व है। जो कंपनी दवाई बनाती है उससे लेके उसके एमडी से लेके जो दवाई बेचता है एमआर, और जो डॉक्टर आपको दवाई लिखता है, जो मेडिकल वाला दवाई देता है आपको, ये सारा एक चैन है, एक नेटवर्क है। आप डॉक्टर के पास जाएंगे, वो आपको परहेज बता के कुछ घर की चीज़ों से, रसोई की चीज़ों से भी ठीक कर सकता है, लेकिन नहीं, वो आपको Allopath दवाई लिखेगा, क्योंकि आपके जाने से पहले तो एक एमआर जा चुका होता है उनके पास, और एमआर जाके पूरा एक किताब लेके जाता है, वो समझाता है सर ये हमारी, फॉर सपोज मैं Diabetes की बात कर रहा हूँ, उसी की बात कर, सर ये हमारी नई Diabetes की टैबलेट आई है, ये ऐसे ऐसे काम करेगी, इसके अंदर ये साल्ट है, वो पूरी की पूरी गणित उसको समझा देता है डॉक्टर को आपके जाने से पहले। फिर बाद में बात करता है सर इसमें आपका ये फायदा है, आपको यही नाम देंगे, आपको ये मिलेगा, आपको वर्ल्ड का टूर मिलेगा आपको, फलाने देश में भेजेंगे, विद परिवार भेजेंगे, और लास्ट में फिर एक गिफ्ट दे देंगे, अच्छा सा, बहुत अच्छा सा कॉस्टली गिफ्ट, सर ये रखिए प्लीज़ हमारी दवाई लिखिए। उसके बाद वो एमआर चला गया, मान लो फिर आप पहुंचे, आप Diabetes के पेशेंट बने ही हो नए नए, ठीक है, आप जांच रिपोर्ट लेके पहुंचे, सर ये मेरी H B A one C नौ पॉइंट समथिंग आई है, डॉक्टर ने देखा, हाँ जो दवाई अभी एम आर बता गया वही आपको लिख देंगे कि जब बाहर से ये दवाई शुरू कर दे और ये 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 चीज़ें बंद कर दे आज से ही, पूरा मीठा बंद, ये बंद, हाई कार्ब्स की चीज़ें बंद, ये बंद, वो बंद, ये दवाई लेनी है नहीं तुझे प्रॉब्लम हो जाएगी, छः महीने ले, दो महीने ले, लाइफ टाइम चलेगी, आपको टेंशन हो जाएगी। डॉक्टर वो दवाई लिखेगा क्योंकि ये पूरा सिस्टम है, इतना बहुत बड़ा स्कैम है ये। तो ये कारण है डॉक्टर आपको दवाई, हाँ, जरूरी नहीं Diabetes कोई भी बीमारी हो, सारी दवाइयों के सारे एमआर जाते हैं और सब ऐसे ही करके आते हैं, यही फंडा होता है। और डॉक्टर वो दवाई चेपता है, कटता कौन है, मुर्गा कौन बनता है, मरीज बनता है, आप और हम बनते हैं। तो Allopath और Ayurveda, हम बात करते हैं Diabetes में Ayurveda की, Ayurveda को समझना पड़ेगा दोस्तों। Ayurveda, Ayurveda हमारी वनस्पतियां लाखों लाखों सालों से आ रही हैं। रामायण महाभारत में जिक्र था, संजीवनी तक बूटी थी कि बोलते थे कटे हुए अंग को जोड़ देती थी, मरे हुए इंसान को जिंदा कर देती थी। लेकिन दोस्तों Allopath में और Ayurveda में ये फर्क है कि Allopath आपको तुरंत रिलीफ दे देगा, इंस्टेंट रिलीफ, गोली खाई तुरंत बुखार उतर गया। Ayurveda इंस्टेंट रिलीफ नहीं देता, Ayurveda आपको लंबे टाइम में जाके रिलीफ देना शुरू करता है। आज आपने Ayurveda शुरू किया, दो या तीन महीने बाद असर आना शुरू होगा। लेकिन आज सब्र किसको है? इंसान को तो इंस्टेंट रिलीफ चाहिए ना। तीन महीने किसने देखे हैं? अभी गोली खाई, एक छोटी सी गोली खाई शुगर की, खाई मैंने शुगर नापा, ओह नॉर्मल आ गया, अब मैं कुछ भी खा सकता हूं। लेकिन Allopath सिर्फ पेड़ काटता है ऊपर से, इंस्टेंट रिलीफ तो देता है लेकिन पेड़ काटता है। Ayurveda आपको लॉन्ग टाइम में इफेक्ट देगा, लेकिन वो पेड़ नहीं काटेगा, वो पेड़ को जड़ से उखाड़ देगा। बहुत से वीडियोज मैंने देखे हैं जो हम बताते हैं कि भाई आप ये Ayurveda की चीजें लो, शुगर में ये आपको फायदा करेगी। वो लोग उनको, उनका क्या ग्लाइसेमिक इंडेक्स निकालेंगे उन चीजों का। फॉर सपोज मेथी दाना, मेथी दाना हम आपको बोलते हैं साहब ये लो और आगे चल के आपको तीन या चार महीने बाद आपको रिलीफ दिखना शुरू होगा। बहुत से वीडियोज वाले फिर वो मेथी दाना सौ ग्राम, एक चम्मच मेथी दाने का ग्लाइसेमिक इंडेक्स निकालेंगे, इसमें कितना कार्ब्स है, कितना इसमें शुगर है, कितने इसमें और कंटेंट है, ये एक चम्मच आपको क्या फायदा देगी। उसका निचोड़ फिर आखिरी में यही निकालेंगे कि हमें ने, हमने तो ये एनालाइज किया है कि एक चम्मच मेथी दाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अरे फर्क इसलिए नहीं पड़ेगा क्योंकि तेरे प्रोडक्ट कौन लेगा फिर, अगर तू बोल देगा कि हाँ इससे फर्क पड़ेगा, क्योंकि तू बेच रहा है ना तेरे प्रोडक्ट। मेरी गोलियां लो, मेरा आटा खाओ, मेरे, मेरा बनाया हुआ सूप पियो। हजार प्रोडक्ट तो तुम चैनल वालों ने बना रखे हैं। तुमने बोल दिया कि ये मेथी जो आपकी रसोई में मिल जाएगी, एक चम्मच इससे फायदा होता है तो लोग मेथी नहीं खा लेंगे, इसलिए आपने उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स निकाल दिया, पूरा कैलकुलेशन लगा दिया और आखिरी में उसको रिजेक्ट कर दिया कि एक चम्मच मेथी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कौन कह रहा है एक चम्मच मेथी से फर्क पड़ता है? Ayurveda ने कहा एक चम्मच मेथी से फर्क पड़ता है। एक चम्मच मेथी आप डेली लो, जब जाके महीना डेढ़ महीना दो महीने में जाके ना आपको हल्का हल्का रिलीफ आना शुरू होगा। छह छह साल साल भर लग जाते हैं Ayurveda के ट्रीटमेंट में, एक दो दिन में नहीं होता। कोई नहीं कहता एक चम्मच मेथी से फर्क होगा, सब यही बोलते हैं छह महीने लगेंगे, साल भर लगेंगे, दो साल लगेंगे, लेकिन क्योर हो जाओगे, बिल्कुल ठीक हो जाओगे। ये Ayurveda है। Ayurveda के अंदर दोस्तों हर बीमारी का इलाज है। आप भी अच्छे से जानते हो और हम भी अच्छे से जानते हैं, लेकिन आप मानते नहीं हो। लेकिन यह भी सच्चाई है कि Ayurveda की जो दवाई है ना, उससे ज्यादा परहेज काम करते हैं। अगर दवाई बीस प्रतिशत काम करेगी ना तो अस्सी प्रतिशत परहेज काम करेंगे। आज का इंसान सब कुछ कर लेगा, परहेज ही नहीं कर सकता बस। अब परहेज नहीं करोगे तो फिर वो दवाई भी काम नहीं करेगी। इसलिए दोस्तों Diabetes का परमानेंट इलाज तो Ayurveda में ही है, और Ayurveda में Diabetes का ही नहीं हर बीमारी का इलाज है। लेकिन सच्चाई यह है कि आज के टाइम में लोग Ayurveda को भूल गए हैं। ऐसी कोई बीमारी नहीं है, इवन कैंसर तक की ऐसी बीमारी नहीं है जो Ayurveda ठीक नहीं कर सकता हो। लेकिन वो चीजें खत्म हो गई, वो इतिहास हमारा खत्म हो चुका है, वो खत्म कर दिया गया है आताताइयों के द्वारा, जो बाहरी आक्रमण हुए हैं उनके, उनके द्वारा। Ayurveda में Diabetes की सौ परसेंट दवाई है। जो चीजें हमें पता है, जितनी नॉलेज हमें है वो हम आपको बताते हैं कि Ayurveda के अंदर जो मेथी दाना है उससे और नीम, जामुन और करेले के बीज का पाउडर जो है उससे आप क्योर कर सकते हो अपनी, अपनी Diabetes को। लेने का तरीका मैं हर बार बताता हूं आपको। एक चम्मच मेथी दाना रात को पानी में भिगो के रख दो, सुबह खाली पेट उठते ही सबसे पहले उस पानी को पी जाओ और उस एक चम्मच मेथी दाने को चबा चबा के खा लो और ऊपर से एक गिलास पानी और पी लो, थोड़ा हल्का गुनगुना करके लो ना। एक महीना लेके आप रिजल्ट्स देखो आपकी Diabetes कितना कंट्रोल होती है। इसके अलावा नीम के, जामुन के, करेले का बीज का सौ सौ ग्राम पाउडर लाके मिक्स कर लो भाई, उसको खाली पेट सुबह ले लो और खाली पेट शाम को खाना खाने से पहले ले लो एक छोटा चम्मच, देखो कैसा रिजल्ट आपको मिलता है। हाँ, करेले का बीज का पाउडर किसी किसी भाई के पेट को खराब कर सकता है, मरोड़ वगैरह लगा सकता है, ध्यान रखना। अगर मरोड़ वगैरह लगती हैं तो करेले के बीज का पाउडर एलिमिनेट कर दे, सिर्फ नीम के बीज का और जामुन के बीज, दो, इन दो बीजों के पाउडर को ही लो आप एक एक चम्मच सुबह शाम। साथ में मेथी दाना अगर आप ले रहे हो तो एक चम्मच वो भी लो, एक अलग गिलास में रख के ये लो आप, एक महीना लो, दो महीना लो, तीन महीना लो, फिर एक महीना ब्रेक कर दो, फिर तीन महीना लो, फिर एक महीना ब्रेक कर दो। Ayurveda का नियम है, एक महीने तीन महीने चीज लो, एक महीना छोड़ दो, तीन महीने लो, एक महीना छोड़ दो। आप लो तो सही, कौन सा आपके पैसे लग रहे हैं क्या? आपकी रसोई के अंदर मेथी दाना है और ये करेले के और नीम के और ये बीज लेके आओगे, सौ सौ ग्राम आपको बीस बीस रुपए में मिल जाएंगे, साठ रुपए की दवाई मिल जाएगी आपको। डॉक्टर के पास जाते हो दो सौ ढाई ढाई सौ रुपए तो उसकी फीस होती है देखने की, इसके अलावा जो दवाइयां जांचें लिखता है उसमें दो चार पांच हजार रुपए वहां दे के आ जाओगे। लेकिन ये चीजें नहीं ले सकते आप, क्यों? क्योंकि उसका कारण है, आपको इंस्टेंट लाभ चाहिए तुरंत। Ayurveda तुरंत फायदा नहीं देता, वो लॉन्ग टाइम में देता है। तुरंत फायदा चाहिए तो Allopath में जाओ और लाइफ टाइम लेते रहो और फिर बाकी जितनी भी उसके साइड इफेक्ट्स हैं उनसे जूझते रहो। तो भाई फिर कहूंगा इस video में कि Ayurveda आप यूज कर सकते हैं। Ayurveda में है हर बीमारी का इलाज है, diabetes का भी इलाज है, बिल्कुल है, सौ परसेंट है, लेकिन आप यूज तो करो उसे। इसमें मैं Allopath को गलत नहीं बता रहा, Allopath भी जरूरी है, इमरजेंसी में Allopath चाहिए तो चाहिए ही चाहिए। आज किसी की शुगर एकदम डाउन हो गई और वो इमरजेंसी में चला गया तो वहां Ayurveda काम नहीं करेगा, उसको आईसीयू में लगाना पड़ेगा, वहां आपको Allopath ही काम करेगा। हार्ट अटैक आ गया, Allopath में जाना पड़ेगा, Ayurveda काम नहीं करेगा। लेकिन उसके बाद जब आप क्योर हो जाते हो ना, तब Ayurveda लो ना, ताकि आपके दोबारा ये प्रॉब्लम हो ही नहीं और बीमारी जड़ से खत्म हो जाए। इस video को हम यहीं ब्रेक करते हैं। उम्मीद करता हूं आपको बहुत चीजें समझ आई होगी। अगर video अच्छा लगा है तो इसे शेयर कीजिए। मेरे channel के ऊपर मैं अभी एक सीरीज शुरू करूंगा जिसमें सुबह से लेकर शाम तक आपको क्या खाना है, कैसे चलना है, कौन सी एक्सरसाइज करनी है, वो सब मैं करके दिखाऊंगा। सीरीज जल्दी चालू करूंगा diabetes वालों के लिए। तो channel अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आप सब्सक्राइब करके रखोगे तो जब भी मैं कोई भी नई चीज डालूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, तो आपको तुरंत पता लग जाएगा कि मैंने कोई चीज डाली है। इसलिए जिस भाई ने भी channel सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले। इस video में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी और video में। तब तक के लिए अपने दोस्त राजवीर को दीजिए इजाजत। जय हिंद, बाय बाय।